चुनावी महाल में पक्ष विपक्ष के अलावे देश की दो समवैधानिक संस्थाएं चोतरफा निशाने पर हैं। CBI पर ताजा हमला पश्चिम बंगाल में सुप्रिम कोट के आदेश पर शारदा चिटफंड मामले की जांच करने पहुँची उसकी टीम को बंधक बनाने के रूप में सामने आया। CBI से टकराओ के हलात के बीच पश्चिम बंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर जी कोलकाता के पुल्स कमिशनर के आवास पर पहुँची उन्होंने इस मामले को राजनितिक रंग देते हुए धरना पर बैठने का एलान कर दिया। नहीं से मामला समवैधानिक संकट वाला बन गया। आईए आपको इसके पीछे की कहानी बताते हैं। वर्ष 2013 में शारदा चिटफंड और रोज वैली घोटाले की जांच का जिम्मा ममतर सरकार ने विशेस जांच दल को दिया था। इसके मुखिया राजीव कुमार थे। वर्ष 2014 में सुप्रीम कोट ने ये दोनों मामले CBI को सौप दिये। बाद में CBI ने आरोप लगाया कि राजीव कुमार ने कई डोकुमेंट, लैप्टॉप, पेंड्राइब, मोबाइल फोन उसे नहीं सौपे। इस बारे में IPS अधिकारी राजीव कुमार को कई बार समन भेजा गया लेकिन वह CBI के समक्ष पेश नहीं हुए। CBI के मुताबिक इन ही सबुतों के सिलसिले में उसके अधिकारी रवीवार राथ, कोलकाता पुलिश कमिशनर राजीव कुमार के आवास पर गय थे। मालूम हो की शारदा स्केम करीब पचीस सो करोड रुपए का है और रोज वैली स्केम करीब सतरह हजार करोड रुपए से जादा का है। अधिकारीों के मुताबिक दोनों ही मामलों में आरोपियों के कथित तोर पर सत्ताधारी TMC से लिंक पाए गये हैं। इन दोनों ही चिटफंट घोटालों की जाच CBI कर रही है। इस मामले में बीती 11 जनवरी को CBI ने पुरुवित मंत्री पीच दंबरम की पतनी नलिनीची दंबरम के खिलाप आरोप पतर दाखिल किया था। अब देखना ये है कि घोटालों की जाच कर रही CBI के अधिकारियों की गिरफतारी के बाद धरना पर बैठे पुलिस कमिस्नर और उसके साथ ही धरना पर बैठी पश्चिम मंगाल की मुकमंत्री मंता बेनर जी इस मामले को किस प्रकार का राजनेतिक रंग दे रही है और इ कि अधिक रही है और उसके साथ है और उसके साथ है